जब भी कोई आदमी real state का काम करता है, चाहे ओँ एजेट के तोर पर करे, चाहे ओँ इन्वेस्टर के तोर पर करे, चाहे ओँ बिल्डर के तोर पर करे, जो भी करीगा उनको इस फार्मुले से गुजरना ही पड़ेगा। एक certain amount में आना है कि यह amount हमारी बन गी है कि इस rate में हमें प्रॉपटी परिखा comparison of rate क्या है यह बहुत important है यह comparison of rate उसके एक colony में rate 20,000 पे गज का है और एक में 15,000 पे गज है हमें comparison करना है कि यह 15,000 पे गज बाला rate है यह 15,000 में क्यों है बताया तो कि यह तेरा 200,000 पे प्लॉट है और तुम इसके जो 42,000 पे मंग रहे हो इतने में और प्लॉट मिलते है यदि हम इतने में प्लॉट लेके इसके उपर पैज़े लगाएं तो भी 25,000,000 पे में प्रॉपटी बनती है CCM के बिना रियल स्टेट के बारे में सोचना भी बेगा दोस्तों आपके अपने चैनल प्रॉपटी गुरूपल में आपका बहुत बहुत स्वागत है मैं राजबन स्क्राइब और आज का जो टॉपिक है वो बड़ा सिंपल है CCM का फार्मूला क्यों इसके बारे में बात करेंगा क्योंकि CCM का मेरे को लग रहा है कि जो इतने बंदे मेरा यूट्यूब चैनल देखते हैं उनको CCM का पता है जिनको नहीं पता उनकी जाल करेंगे बिता देता हूं कि पहला C, Calculation है और दूसरा C, Comparison of Rate है और तीसरा M है जो यह Management कह सकते हैं या Manipulation मैं इसको Manipulation बोलता हूं मैंनो C, Calculation और C, Comparison of Rate और Manipulation Manipulation को आप Management भी कह सकते हो यदि किसी को Manipulation शब्द है जो Negative लगता हो यह क्यों जूरूर ही है क्योंके जब भी कोई आदमी Real State का काम करता है चाहे वो Agent के तोर पर करे चाहे वो Investor के तोर पर करे चाहे वो Builder के तोर पर करे जो भी करेगा उनको इस फार्मले से गुजरना ही पड़ेगा इसके बिना कोई बुजरन का मतलब यह है कि हम कोई भी property लेते हैं उसका पूरा खर्चा हमने calculate करना है कि हमें कितने ही पड़ेगी है पहले property का rate फिर उसका registry का खर्चा फिर commission फिर यदि वो property में कुछ आपने उसको reshape करने के लिए या develop करने की प्रेसा लगाया तो वो यार कोई भी किसी तरीके का यदि कोई खर्चा है सरकारी भीस भी हो सकती है यदि वो सारे के सारे खर्चे डालके हमें calculation करके एक certain amount में हाना है कि यह amount हमारी बन गई है कि इस rate में हमें यह property परेगी दूसरा सी है जो comparison of rate comparison comparison of rate क्या है यह बहुत important है यार comparison of rate तो comparison करना मतलब एक ही शहर में यदि हम रह रहे हैं कि उसके एक colony में rate 20,000 पे घज का है एक में 30,000 पे घज है और एक में 15,000 पे घज है हमें comparison करना है कि यह 15,000 पे घज बाला rate है ओक यह यदि 25,000 पे घज में रह रहे हैं तो 3000 बाला क्यों है इसका हमें के से पता लगेगा उससें में प्रोपर स सरके बनी होगई प्रापर पानी का इंतजाम होगा सीविलेट का इंतजाम होगा, ड्रीने सिस्टम होगा, पारके होंगी, और जो सहुलते हैं सारी होगी और डिवल्ब हो चुकिये होगी, तो उसका रेट तीस हेजर हो सकता है, जो नहीं पास रही है, कि जिसमें यह सहुलते अपि नहीं है, तो उसका रेट 20,000 हो सकता है क्योंकि इसमें पार्के बनने वाली है, पानी का सिस्टम होने वाला है, मतलब सीविलेज का सिस्टम भी बनने वाला है, पार्के बनने वाली है, यह सारी चीचे बनेंगी, तब जाके वो रेट उसका 30,000 है, लेकर हमें मतलब पता हो जाएगी के 20 कि हुआ कि लिए के लिए पहले वीडियो कना थी कि हमने ब्यारी सलाद टोक्रशन लेगे एक वोसा अदमी को मेर को बढ़ा है लेके बताया तो यह तेरा डाइसो गजी का प्लॉट है और तुम इसके जो 42 लाठ रपे मांग रहे हो उपर कुछ लगा हुआ तो उसके घर बनाया हुआ तो इतने प्लॉट है और इतने और प्लॉट मिलते हैं यदि हम इतने में प्लॉट लेके इसके उपर पैसे लगाएं तो भी 25 लाठ में प्लॉट है तो वह इंगलाइंड से बंदा आया हुआ था इंगलाइंड से आया तो वह नक्षा भी इंडिया के हिसाफ नहीं बनाया था मैंने एक लुक्स यह है तो जब मैं उसको स्कूटर में बठागे लेके गया और प्लॉट दिखाए केमत पता ही तो वह बंदा प बेचने के लिए तैयर नहीं हुआ जब उसको 3-4 महिन निकल गे और 22,00,000 का कोई ग्राग न मिला उसको 20,000,000 का भी ग्राग न मिला तो उसने प्र मेरे को गौन किया कि आप इस प्रॉपर्टी को आप ग्राग हमें डूंड के दे सकते हो तो मैंने का 100 रट दे दूँगा त प्रॉपर्टी हमने 26,00,000,000 में बेच दी दोस्तों यह नहीं कि वह प्रॉपर्टी कोई लूट लियर उसको ऐसा नहीं था रेट ही कम था लेकिन वह मांगने वाला जितना भी मांग जी मांगे मैं हमेशा कहता हूं कि बगवान से और ग्राग से जितना ज्यादा मांग जाखेंए मतल उसमें कमजेंग एक पर्उपर हो जैंग जिससे रेट को हम कर तक है तो चौपिलड़ पैची सब्सक्राइब कर लिए और उसकी प्रॉपर्टी बेग गई यह यह हम उसको ना बताता के तुम्हारी प्रॉपर्टी इतने ही है तो हो सकता वह प्रॉपर्टी कितने था आप तो चितना बढ़ी रेट पैसे टाइम के इसाफ से रेट बढ़ते रहते हैं तो उसका पर नहीं बढ़ता लेकिन हमें कुरंट रेट का जूरूर पता हुई कि मैंने कंपैरिशन करके दिखाया तो वह बन्दा कर गया वह कंविंस हो गया तो हमने साड़े चौभी लाग की प्रॉप्री और साड़े शबी लाग की बेची उन दिनों में हमने दो लाग पर कमया था और वह दो लाग कर पर काफी अच्छी मौर पानी चाती है तब के बन् बेचने के लिए हमने सारे उसमें अपना जो सिःपार आना बेचने के लिए सारे सारे स्क्राइब करने में काम याख हूग विए उसको मेनुपलीट करने में काम्याद होगी तो हमारी प्रॉपरटी भीख जाएगी और हमें पैसा मिल जाएगा रो प्रिंसिपल लेका मिल जाएगा और जो रिटार्न आम इंवस्टमेट वो भी हमें लूड़ी है, इसलिए ये CCM का पार्मॉला बहुत जुरूरी है, CCM के बिना रियल स्टेट के बारे में सोचना भी बेकार है, सो आपने बहुत ध्यान चे रखना है, CCM को कहीं अपनी लिखे रखो, अपने बेडरूम में लिख लो, अपने कार में लगा के रखो, मेरे कोई पिछले क्लेनी आई थे रिजनीश, उसने अपनी कार में लिखे लगा है CCM का पार्मॉला, कि जब भी मैं कहीं प्रॉपटी पे जाता हूं, देखता हूं तो मेरे को CCM के बाहर चला जाओं, यह जो मैंने अपने काम में लिखे लगा है, यह मेरे को इस बात लिखे लिए हल्प करते हूं, जो आदमी CCM का पार्मॉला अपना लेगा, जिंदगी में ला लेगा, ले आएगा, वो आदमी कभी भी प्रॉपटी में नुकसान नहीं करवा सकते, क्योंकि देफिनेटली आपका नुकसान होने के चांसल पहुत ज़्यादा करने, वीडियो अच्छी लगे, लाइक कर देना, शेर कर देना, उसके उप्रॉप्मेंट करने, चैनल पर नहीं और सब्सक्राइब करके गंधी वाला बटन दबादो, बहुत जब ने टॉपिक के साथ पढ़ते जाएं, और आगे पढ़ते जाएं, पढ़ेगा इंडिया तभी तो आगे बढ़ेगा इंडिया, थैंक्यू बरी मॉच